ओम शांती, 11 जुले की शुरुदान में अब सब कस होगाते हैं, परमात्मा पिता कहते हैं कि सत्यता की अथौरिटी को धारण कर सर्व को आकर्षित करने वाले निर्भय और विज़ई भवा आप बच्चे सत्यता की शक्तिशाली श्रिष्ट आत्माय हो, सत्य ग्यान, सत्य बाप, परमात्मा भी सत्य है, ग्यान भी सत्य है, सत्य प्राप्ति, जो दुनियावी प्राप्ति हैं को समय के लिए इसने जूटी और जो परमात्मा से प्राप्ति होती हैं, सुक, शान्ती, प नाम से उनके करतवे से पहचान करके उनको याद करते हैं विश्व में मानते हैं लेकिन जानते बहुत कम हैं तो वो सत्य याद नहीं हुई वो एक भावना एक भक्ती होगी लेकिन ग्यान भक्ती के बाद में आता है सत्य गुण, सत्य शक्तियां सब प्राप्त हैं इतनी बड़ी अथोरिटी का नशार है तो ये सत्यता की अथोरिटी हर आत्मा को आकर्शित करती रहेगी जूटखंड में भी ऐसी सत्यता की शक्ति वाले विजयी बनते हैं जूटखंड अभी की बात हो रही है कल्ली को कहा जाता है जूटखंड इसमें भी ऐसी सत्यता की शक्ति वाले विजयी बनते हैं विजयी बनने के का के चाहिए? सत्य ग्यान चाहिए, सत्य बाप की पैचान, सत्य प्राप्तियां, सत्य याद, सत्य गुन, सत्य शक्तियां सत्यता की प्राप्ती खुशी और निर्भैता है सत्यता की प्राप्ती क्या है? खुशी और निर्भैता है आपको अंदर से खुशी होगी आपको चिंता ही नहीं होगी चिंता होती है तो खुशी अड़ जाती है और निर्भैता किसी चीज के आपका डर नहीं रहेगा किसी को उसको सिद करने की ज़रूत नहीं है चुपचाप होकर के अपने सत्य मार्ग पर चलते रहेगा और जो सत्य मार्ग पर नहीं होता है वो सबको सुनाता रहता है, बोलता रहता है सबको जताता रहता है या वो इसलिए जताता है कि वो सबसे ओपीनियन चाहता है, सबसे समझना चाहता है कि वो ठीक रस्ते पहे कि नहीं, क्योंकि उसके पास में सत्यता नहीं है सत्य बोलने वाला निर्भय होगा, उनको कभी भय नहीं हो सकता अमश्यान्ति